नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं invest right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, एक बहुत बढ़िया सा कमेंट मैंने आज की वीडियो के लिए पिक किया है। कमेंट आप सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, तो बहुत ही ध्यान से देखेगा और समझेगा आज की वीडियो को, क्योंकि यहाँ की एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। दोस्तों, कमेंट आया है lumpsum को लेकर। कुछ लोग अगर कुछ लोग lumpsum investment करना चाहते हैं, कुछ एक मुश्त पैसा उनके पास कहीं से आ गया है, जैसे भी वो उस पैसे को एक साथ इन्वेस्ट कर देना चाहते हैं, जिस तरह से हम बैंक में एफडीज़ वगैरह करते हैं, तो कौन से फंड्स उनके लिए, कौन से प्लान्स उनके लिए बढ़िया हो सकते हैं, इसी टॉपिक पर आज की वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे। और देखिए, कमेंट जो मेरे पास आया है, इन्होंने कमेंट में लिखा है स्पेशली इन्हें कि दो लाख रुपए का lumpsum करना और स्पेशली एसबीआई में ही इनको lumpsum करना है। काफ़ी लोगों के कमेंट्स एसबीआई को लेकर ही आते हैं और कुछ लोगों के कमेंट्स ये भी आते हैं कि सर आप एसबीआई पर ज़्यादा वीडियो बनाते हैं। देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मैं एसबीआई के लिए स्पेशल वीडियो बनाता हूँ, जिस तरह से कमेंट मेरे पास आते हैं उसी के हिसाब से वीडियो मैं तैयार करता हूँ। तो दो आज की जो वीडियो है वो भी एसबीआई के फंड को लेकर होने वाली है lumpsum के लिए। अब देखिए, टॉपिक को थोड़ा ध्यान से समझेंगे, क्योंकि देखिए lumpsum investment है। अब जैसा कि इन सर ने पूछा है कि मैं एसबीआई के कौन से फंड में lumpsum करूं, इस चीज़ को मैं क्लियर करूंगा तो जो मेरे बाकी के व्यूवर्स वीडियो देख रहे हैं वो भी इसके बाद अपने लिए डिसीजन खुद से ले पाएंगे कि वाकई उनको कौन से फंड में lumpsum investment करना चाहिए। क्योंकि देखिए, mutual fund में काफ़ी सारे प्लान्स हमें देखने को मिलते हैं, रिस्क सभी में अलग-अलग होता है, तो कौन से फंड आपके लिए बढ़िया हो सकते हैं यह डिसीजन आप आज की वीडियो को देखने के बाद खुद से भी ले पाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं, क्योंकि कुछ लोग कमेंट भी करते हैं कि राहुल सर की वीडियो अगर देखनी है तो शुरू में थोड़ा सा स्किप कर दीजिए तब भी देखिए। ऐसा नहीं है, शुरू में जो मैं बातें आपके साथ करता हूँ वो भी आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहती हैं। ऐसा नहीं है कि मैं खाली वीडियो की लेंथ बढ़ाने के लिए आपसे बातें कर रहा हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं है। ऐसी चीज़ें आप कभी भी मत सोचिएगा। चलिए सीधा बात करते हैं टॉपिक की। टॉपिक है lumpsum investment. ये आपको क्लियर हो चुका है कि lumpsum investment हम किसे कहते हैं। एक साथ कुछ पैसा है, दो लाख पाँच लाख, उसको हम एक साथ निवेश mutual fund में करना चाहते हैं, उसको हम lumpsum investment बोलते हैं। अब देखिए, एसबीआई के फंड में ही निवेश करना है तो एसबीआई के दो फंड्स के बारे में आज की वीडियो में मैं चर्चा करूंगा। चलिए, पहला जो फंड आ जाएगा एसबीआई की तरफ से, एसबीआई ब्लू चिप आ जाएगा, एसबीआई ब्लू चिप। दूसरा जो फंड आ जाएगा वो भी एसबीआई की तरफ से आ जाएगा, SBI large and mid cap. अब दोनों में डिफरेंस क्या रहने वाला है, आपके लिए कौन सा ज़्यादा सूटेबल रहेगा वो आप ध्यान से समझिएगा। मैं तो आपको कंक्लूजन बताऊंगा ही, बाकी खुद से भी आप डिसीजन अपने लिए ले पाएंगे। यही मेरी वीडियोस में मेरा टारगेट होता है कि जो भी टॉपिक मैं आपको समझा रहा हूँ, बता रहा हूँ, वो इतनी क्लियरिटी के साथ आपको बताऊँ, इतना सिंपल वे में आपको बताऊँ कि आप खुद से अपने लिए डिसीजन ले पाएँ। चलिए देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करूंगा मैं SBI blue chip fund के बारे में। पहले समझते हैं कि SBI blue chip fund आखिर होता क्या है और ये SBI large and mid cap से कैसे अलग है।
देखिए दोस्तों S B I blue chip fund एक लार्ज कैप कैटेगरी का फंड है। लार्ज कैप कैटेगरी का मतलब है कि जो हम पैसा इसमें निवेश करेंगे, हमारे पैसे का मिनिमम 80 परसेंट पैसा इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में निवेश किया जाएगा। यानी कि आपका मैक्सिमम पैसा 80 परसेंट पैसा मिनिमम है, इससे ज़्यादा भी हो सकता है, टॉप 100 कंपनीज के स्टॉक्स में निवेश किया जाएगा। या आप ऐसे भी कह सकते हैं ए यू एम वाइज जो कंपनी बीस हज़ार करोड़ से बड़े साइज़ की है उसमें आपका पैसा निवेश किया जाएगा। ये हो जाएगा हमारा S B I blue chip fund. देखिए ये सेबी का एक नियम है, सेबी का नियम हर एक mutual fund पर लागू होता है, कुछ ना कुछ उसी के हिसाब से वो उसको सिस्टमेटिकली फंड्स को चलाते हैं। तो यहाँ नियम ये कहता है कि आप इस तरह से पैसे को निवेश करेंगे। अब चलिए, ये एक बेसिक मैंने आपको बताया, अब आगे बढ़ते हैं। इसमें फंड साइज़ की अगर मैं बात करूं, कितना पैसा लोगों ने इस फंड में निवेश किया है, चवालीस हज़ार आठ सौ उन्नीस करोड़ रुपए लोगों ने इस फंड में निवेश किए हुए हैं। एक्सपेंस रेशियो की बात करूं, 0.86 परसेंट का एक्सपेंस रेशियो हमें देखने को मिलता है। होल्डिंग्स की बात करेंगे, होल्डिंग्स से काफ़ी चीज़ें क्लियर होती हैं। होल्डिंग्स का मतलब है कि जो पैसा आपने निवेश किया है उस पैसे का डाइवर्सिफिकेशन किस तरह से यहाँ पर किया गया है। जैसा कि मैंने आपको बताया था, मिनिमम 80 परसेंट पैसा तो इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में निवेश किया जाना ज़रूरी है। यहाँ कितना किया है उसको भी समझते हैं। लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप। देखिए तीन जगह पैसे का डाइवर्सिफिकेशन किया जाना है। लार्ज कैप में यहाँ रखा गया है 81.41 परसेंट, eighty one point four one percent. Mid cap में यहाँ रखा गया है 14.83 परसेंट। स्मॉल कैप में निवेश यहाँ नहीं किया गया है। स्मॉल कैप का मतलब है बहुत ज़्यादा वोलेटाइल कंपनियाँ, बहुत ज़्यादा छोटे साइज़ की कंपनियाँ। अगर आप रैंकिंग वाइज देखेंगे तो 251 से लेकर 500 रैंक तक की कंपनियां स्मॉल कैप में आती हैं। ए यू एम वाइज अगर आप देखें तो 5000 करोड़ से छोटे साइज़ की जो कंपनियां हैं वो स्मॉल कैप कैटेगरी में आती है। तो वहाँ निवेश नहीं किया गया है, ज़्यादा रिस्क ये फंड लेकर नहीं चल रहा है। मैक्सिमम पैसा लार्ज कैप में है, तो काफ़ी हद तक ये फंड हमारे रिस्क को यहाँ कम करने की कोशिश कर रहा है। आगे बढ़ते हैं S B I large and mid cap fund की तरफ। पहले रिटर्न्स की भी बात कर लेते हैं। लॉन्ग टर्म रिटर्न्स अगर देखें, लास्ट के 10 इयर्स के रिटर्न्स की अगर मैं बात करूं, हमें 15% के रिटर्न्स इस फंड से देखने को मिलते हैं लास्ट के 10 इयर्स में। अब बात करते हैं S B I large and mid cap fund की। यहाँ भी सेबी का नियम लागू होता है, वो हमें ये कहता है कि मिनिमम 35% पैसा जो आपका निवेश होगा वो इंडिया की टॉप 100 कंपनीज में होगा और मिनिमम 35 परसेंट पैसा जो निवेश होगा वो उन कंपनियों में होगा जो रैंकिंग वाइज 101 से लेकर 250 तक आ जाएगी। यानी कि यहाँ आपका मिनिमम 70 परसेंट पैसा, आप कुछ यूँ भी कह सकते हैं, इंडिया की टॉप 250 कंपनीज के स्टॉक्स में निवेश किया जाएगा। यहाँ 80 परसेंट पैसा टॉप 100 में जा रहा था, वहाँ 70 परसेंट पैसा टॉप 250 में जा रहा है। यानी कि ये फंड इस फंड के मुकाबले ज़्यादा रिस्क लेकर चल रहा है। अब ज़्यादा रिस्क लेने से ज़्यादा बेनिफिट भी है या नहीं, उसको भी हम लोग समझते हैं। चलिए आ जाते हैं S B I large and mid cap fund की तरफ। चलिए अगर देखिए फंड साइज़ की मैं बात करूं, फंड साइज़ हमें देखने को मिलता है 21,270 करोड़ रुपए का। इतना पैसा लोगों ने इस फंड में निवेश किया हुआ है। एक्सपेंस रेशियो की बात करूं 0.76 परसेंट का हमें देखने को मिलता है। अब डायरेक्ट होल्डिंग्स की बात करेंगे लार्ज कैप, मिड कैप और स्मॉल कैप में, इसके मुकाबले यहाँ डाइवर्सिफिकेशन हमें किस तरह से देखने को मिल जाता है। चलिए देखिए लार्ज कैप में 44.79 परसेंट हमें देखने को मिलेगा, 44.79 परसेंट। मिड कैप की मैं बात करूं 36.84 परसेंट और स्मॉल कैप की अगर मैं बात करूं 13.6 परसेंट। कुछ इस तरह से डाइवर्सिफिकेशन हमें देखने को मिलता है। अब इस चीज़ को ध्यान से समझिए, देखिए यहाँ बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ इंडिया की जो टॉप 100 कंपनीज में निवेश है वो 81 परसेंट का है, जबकि लार्ज एंड मिड कैप में 44.79 लगभग 45 परसेंट का है। मिड कैप यानी कि वो कंपनियां जो 101 रैंक से लेकर 250 रैंक तक जाती हैं, यहाँ केवल 14 परसेंट है, जबकि यहाँ 36 परसेंट से भी ज़्यादा है, यानी कि लगभग 37 परसेंट है। स्मॉल कैप जो कि बहुत रिस्की कंपनियां हैं, यहाँ कुछ भी निवेश नहीं है, यहाँ जबकि हमें लगभग साढ़े तेरह परसेंट का निवेश देखने को मिल रहा है। तो S B I large and mid cap जो फंड है वो S B I blue chip fund के मुकाबले ज़्यादा रिस्की हमें देखने को मिलता है। कंपैरिजन मैंने इसलिए किया है क्योंकि देखिए कुछ लोग सेफ फंड में निवेश करना चाहेंगे, भले रिटर्न्स थोड़े से कम हो, लेकिन कुछ लोग थोड़ा सा रिस्क लेके आगे बढ़ना चाहते हैं तो थोड़ा सा रिस्क लेने के लिए तैयार होते हैं और ज़्यादा रिटर्न्स भी उनको मिल जाते हैं। लेकिन जितना ज़्यादा रिस्क रहेगा रिटर्न्स तो ज़्यादा रहेंगे, लेकिन थोड़ा सा देखिए सभी के रिस्क टॉलरेंस अलग-अलग है, तो आप उसके हिसाब से निवेश यहाँ कर सकते हैं। अगर मैं रिटर्न्स की बात करूँ, लास्ट के 10 इयर्स के रिटर्न्स की बात करूँ, तो यहाँ हमें seventeen point seventeen point seven six यानी कि लगभग लगभग 18 परसेंट के आसपास के रिटर्न्स इस फंड ने बनाकर दिए हैं। और अगर मैं कंपेयर करूं लास्ट के 5 इयर्स के रिटर्न्स, इस फंड ने बनाकर दिए हैं 23 परसेंट के रिटर्न्स लास्ट के 5 इयर्स के रिटर्न्स की मैं बात कर रहा हूं। और अगर मैं S B I blue chip fund की बात करूं लास्ट के 5 इयर्स के रिटर्न्स की, वहां देख लेते हैं कितने हमें देखने को मिले हैं।
यहाँ हमें देखने को मिले हैं 15.92 परसेंट के। 15.92 परसेंट के। ये लास्ट के फाइव इयर्स के हैं, ये टेन इयर्स के हैं। यहाँ लगभग लगभग सेम ही रिटर्न्स देखने को मिले हैं, जबकि यहाँ लास्ट के फाइव इयर्स में काफ़ी ज़्यादा उछाल हमें देखने को मिला है। तो देखिए, जिस तरह से रिस्क में यहाँ पर डिफरेंस हमें देखने को मिल रहा है, ठीक उसी तरह रिटर्न्स में भी हमें डिफरेंस देखने को मिल रहा है। अब मैं मानकर चलता हूँ कि लास्ट के फाइव इयर्स की अगर मैं बात करूँ या लास्ट के चलिए टेन इयर्स की बात कर लेते हैं, दो लाख रुपए लमसम का हमारा सवाल था, इसके लिए एसआईपी कैलकुलेटर का थोड़ा यूज़ करेंगे और देखेंगे कि दस साल पहले अगर आपने इसमें पैसा निवेश किया होता तो कितने बनते और इसमें निवेश किया होता तो कितने बनते। चलिए, दो लाख रुपए का लमसम है, दो लाख रुपए। रिटर्न्स हमें S B I blue chip में पंद्रह परसेंट के देखने को मिले हैं। दस साल के लिए अगर हम निवेश करते हैं तो दो लाख रुपए की वैल्यू बन जाती आठ लाख रुपए। S B I S B I blue chip, S B I blue chip में दस साल पहले अगर हमने दो लाख रुपए निवेश किए होते तो ये बन जाते आठ लाख रुपए। वहीं S B I large and mid cap की अगर मैं बात करूं, यहाँ आपने अगर 10 साल पहले दो लाख रुपए का निवेश किया होता तो ये जो आपकी वैल्यू है ये बन जाती नौ लाख इकसठ हज़ार रुपये, नाइन पॉइंट सिक्स वन लाख। ये डिफरेंस आपको दोनों फंड्स में देखने को मिलेगा। अगर आप रिटर्न्स ज़्यादा चाहते हैं तो थोड़ा सा रिस्क आपको ज़्यादा लेना पड़ेगा, लेकिन अगर आप थोड़े से कम रिटर्न्स से भी खुश हैं, रिस्क कम लेना चाहते हैं, तो आप S B I blue chip fund के साथ जा सकते हैं। कंपैरिजन दोनों में मैंने कर दिया है, रिस्क कहाँ कम है। <clears throat> देखिए, रिस्क यहाँ कम है, जो इंडिया की टॉप हंड्रेड कंपनीज में जितना ज़्यादा हमारा निवेश होगा रिस्क उतना ही कम रहेगा। कारण क्या है, बड़ी-बड़ी कंपनीज के स्टॉक्स में जब पैसा निवेश किया जाता है तो वो बहुत बड़े साइज़ की कंपनियां होती है, वहाँ हमारा पैसा डूबने का खतरा बहुत कम होता है। और जितने छोटे साइज़ की कंपनियों में ज़्यादा निवेश होगा रिस्क हमारा उतना ही ज़्यादा रहेगा। जैसे कि S B I large and mid cap में स्मॉल कैप में भी निवेश रखा गया है, जबकि S B I blue chip fund में यहाँ निवेश नहीं किया गया है। देखिए, लॉन्ग टर्म के लिए आप ठीक है थोड़ा सा आप पैसा स्मॉल कैप में भी निवेश कर सकते हैं। अगर आप थोड़े से रिस्की इन्वेस्टर हैं, एग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, तब आप स्मॉल कैप को भी अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं और अच्छे रिटर्न्स बना सकते हैं, क्योंकि स्मॉल कैप से रिटर्न्स हमें कई बार काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलते हैं। जैसा कि लास्ट के फाइव ईयर्स में S B I large and mid cap fund ने तेईस परसेंट तक के रिटर्न्स दिए हैं, जबकि S B I blue chip fund एक पैरेलल रिटर्न्स ही हमें दे रहा है। यहाँ भी लगभग पंद्रह से सोलह परसेंट के आसपास ही रिटर्न्स हमें देखने को मिल रहे हैं, लेकिन यहाँ हमें काफ़ी उछाल देखने को मिला है। वो इसीलिए देखने को मिला है क्योंकि स्मॉल कैप यहाँ हमारे पोर्टफोलियो में शामिल है और स्मॉल कैप ने पीछे लास्ट के पाँच पाँच छः साल में अगर आप देखें तो अच्छे रिटर्न्स जनरेट किए थे। तो दोस्तों यही आज का टॉपिक था कि आप अपने लिए सही फंड चूज़ कर पाएँ lumpsum के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि टॉपिक आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे दोबारा कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूंगा। बाकी दोस्तों रिकमेंडेशन ये नहीं है, एजुकेशनल पर्पस वीडियो आप लोगों के लिए बनाया गया है। वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा, पसंद आई हो तो लाइक शेयर भी कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।